Hello friends, good evening और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint यूट्यूब चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आई हैं और इस वीडियो में ना देखिए इसमें करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे और जनवरी महीने के करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप Haryana Police, Gram Schive, फीमेल सुपरवाइजर या फिर किसी और अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इसमें ना ऐसे क्वेश्चन हैं जो आने वाले इन सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में हेली टैक्सी सेवा किस जिले से शुरू की गई? तो देखिए हेली टैक्सी सेवा है ये शुरू की गई है हिसार से, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में गो तस्करी को रोकने के लिए किसका गठन किया गया है? तो देखिए गो तस्करी को रोकने के लिए गठन किया गया है, ये किया है काऊ टास्क फोर्स का, इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस के अवसर पर कितने अधिकारियों को विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक व सराहनीय सेवाओं के लिए कितने पदक मिले हैं? तो देखिए इसमें पदक मिले हैं चौदह, इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा किस राज्य के साथ मिलकर भ्रूण लिंग जांचने वालों का नेटवर्क तोड़ने का अभियान चलाएंगे? तो देखिए वह राज्य है उत्तर प्रदेश, इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, देखिए उत्तर प्रदेश राज्य के साथ मिलकर हरियाणा राज्य भ्रूण लिंग जांच करने वाले नेटवर्क का इसको तोड़ने का अभियान चलाएंगे। अगला क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी का राष्ट्रीय संगठन सचिव सचिव किसे नियुक्त किया गया है? देखिए यहाँ पर आएगा सचिव। इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी का राष्ट्रीय संगठन का सचिव तो ये नियुक्त किया गया है श्याम सिंह राणा को, इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार प्रदेश के सरकारी कॉलेजों में पढ़ने वाले किन विद्यार्थियों को निःशुल्क पुस्तकें उपलब्ध करवाएगी? तो देखिए वह करवाएगी अनुसूचित जाति वालों को, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, गांव को लाल डोरा मुक्त करने की योजना कौन सी है? तो देखिए गांवों को लाल डोरा मुक्त करने की योजना है प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना, इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए हरियाणा का पहला लाल डोरा मुक्त गांव वह है सिरसी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और सिरसी है ये है करनाल में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सरल पोर्टल पर सेवाएं देने में हरियाणा का कौन सा जिला प्रथम रहा है?
तो देखिए, सरल पोर्टल सेवाएं देने में हरियाणा का प्रथम जिला रहा, वह रहा है रेवाड़ी। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 कब शुरू होगा? तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव है ये शुरू होगा 14 फरवरी से। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो देखिए, ये किया जाएगा आदि बद्री में। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बालिका दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो देखिए, राष्ट्रीय बालिका दिवस है ये हर वर्ष मनाया जाता है 24 जनवरी को। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो देखिए, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस है ये मनाया जाता है 25 जनवरी को। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, 26 जनवरी 2021 हरियाणा के सभी महाविद्यालय व विश्वविद्यालय किससे मुक्त हो जाएंगे? तो देखिए, 26 जनवरी 2021 से हरियाणा के महाविद्यालय व विश्वविद्यालय तंबाकू से मुक्त हो जाएंगे और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा जल संसाधन प्राधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए, हरियाणा जल संसाधन प्राधिकरण है इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, ये किया गया है केसनी आनंद अरोड़ा को। इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, देखिए यहाँ पर केसनी आएगा, यहाँ पर भी मिस्टेक हुई है, केसनी आनंद अरोड़ा आएगा, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने किस क्षेत्र को एक विश्व स्तरीय टूरिस्ट हब के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया है? तो देखिए, हरियाणा सरकार ने विश्व स्तरीय टूरिस्ट हब बनाने के रूप में ये निर्णय लिया है पीपली का। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कहाँ पर फिल्म सिटी बनाई जाएगी? तो देखिए, फिल्म सिटी बनाई जाएगी, ये बनाई जाएगी पिंजौर में। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में गौशालाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए दूसरे चरण में कितने सोलर पावर प्लांट लगाए जाएंगे? तो देखिए, ये लगाए जाएंगे 225। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा रोडवेज की सभी बसों को कब तक इलेक्ट्रिक करने की योजना है?
तो देखिए हरियाणा रोडवेज की जो सभी बसें हैं इनको इलेक्ट्रिक करने की योजना है। ये योजना है दो हज़ार उनतीस तक। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश का पहला रेडियो जेल स्टेशन कहाँ शुरू किया गया है? तो देखिए हरियाणा प्रदेश का पहला रेडियो जेल स्टेशन ये शुरू किया गया है पानीपत जेल। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश का पहला रेडियो जेल स्टेशन का उद्घाटन किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो देखिए ये किया गया है राजीव अरोड़ा और रणजीत सिंह चौटाला, इन दोनों के द्वारा ही किया गया है। तो इसमें ऑप्शन सी सही है, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता में हरियाणा की कितनी टीमें भाग लेगी? तो देखिए राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता है, इसमें हरियाणा की टीमें भाग लेंगी, ये लेंगी दो टीमें। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2021 में राज्य स्तरीय कुश्ती चैंपियनशिप की मेजबानी किस जिले के द्वारा की गई? तो देखिए 2021 में राज्य स्तरीय कुश्ती चैंपियनशिप हुई है, इसमें किस जिले के द्वारा मेजबानी की गई? तो ये की गई है सोनीपत के द्वारा। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2021 में राज्य स्तरीय कुश्ती चैंपियनशिप में पुरुष वर्ग में प्रथम स्थान किसका रहा? तो देखिए इसमें देखना है कि पुरुष वर्ग में किसका प्रथम स्थान रहा, तो ये रहा है झज्जर का। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2021 में राज्य स्तरीय कुश्ती चैंपियनशिप में महिला वर्ग में प्रथम स्थान किसका रहा? तो देखिए इसमें देखना है महिला वर्ग में प्रथम स्थान किसका रहा, तो ये रहा है हिसार का। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद द्वारा आयोजित ऑनलाइन राज्य स्तरीय बाल महोत्सव कार्यक्रम का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो देखिए राज्य बाल कल्याण परिषद के द्वारा आयोजित ऑनलाइन राज्य स्तरीय बाल महोत्सव कार्यक्रम, इसका शुभारंभ किया गया दुष्यंत चौटाला के द्वारा। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र सिंह मोदी ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत किसको सर्वश्रेष्ठ मकान निर्माण का अवार्ड दिया गया? तो देखिए ये मिला है यमुनानगर और कुरुक्षेत्र को, इन दोनों को ही मिला है। तो इसमें ऑप्शन सी सही है, ए और बी दोनों। और देखिए हरियाणा को ना तीन अवार्ड मिले हैं, जिसमें दो यमुनानगर को मिले हैं और एक कुरुक्षेत्र को मिला है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2021 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को किस दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है?
तो देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस है, इसकी जयंती को ये निर्णय लिया है पराक्रम दिवस मनाने के रूप में। इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए नेताजी का जन्म कब हुआ? तो ये हुआ है तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, देखिए अठारह सौ सत्तानवे को हुआ है और ये कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ कटक में, और कटक कहाँ पर है? तो ये है उड़ीसा में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री ने प्रदेश के युवा साहित्यकारों को प्रोत्साहित करने के लिए कौन सा पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की गई है? तो देखिए ये की गई है युवा साहित्य पुरस्कार की, इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, कविता संग्रह मेघ मेखला और रेशमी रस्सियां किसके द्वारा रचित है? तो देखिए दो कविता है, मेघ मेखला और रेशमी रस्सियां, ये रचित है धीरा खंडेलवाल के द्वारा। इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए इसका जो लोकार्पण है ये किया है सीएम ने, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। श्री मनोहर लाल खट्टर है, इन्होंने इन पुस्तकों का लोकार्पण किया है। अगला क्वेश्चन है, बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर श्री मुख्यमंत्री मनोहर लाल के द्वारा कहाँ पर झंडा फहराया गया? तो देखिए मुख्यमंत्री के द्वारा झंडा फहराया गया, ये फहराया गया पंचकुला में। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, पैरा एथलीट पहलवान वीरेंद्र सिंह को पद्मश्री पुरस्कार मिला है, ये किस जिले के रहने वाले हैं? तो देखिए पैरा एथलीट हैं वीरेंद्र सिंह, ये किस जिले के रहने वाले हैं? ऑप्शन ए है पंचकुला, बी है पानीपत, सी है झज्जर, डी है फरीदाबाद। तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना, और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.